प्लीज सब्स्क्राइब तु लाल टेन विकाज अलोट अफ इंफॉरमेशन, नौलेज यू नो आप अभी गूगल करके देखिए कि इन सारे केमिकल बेज्ड मोस्किटो और रिपलेंट्स के कितने सारे साइड इफेक्ट्स हैं अब मैं आपको इसका रिपलेस्मेंट बताता हूँ आपके घर में जो ओल आउट है उसके नीचे के रिफिल को निकाल के डिस्ट बिन में फैक्ट दीजिए और अब इस खाली डिवाइस को उल्टा करके प्लग में लगा दीजिए और अब इसमें उपर से रख दीजिए कपूर की दो चार्टी किया और फिर कर दीजिए स्विच ओन अब आप देखेंगे कि ये मच्छोनों को भगाने में इन सभी केमिकल बेज़ प्रोड़क्ट से जादा इफेक्टिव है कपूर आपके घर में अच्छी सुगन तो फैलाता ही है साथ ही इसके कोई भी दूर दूर तक साइड इफेक्ट नहीं है क्योंकि आप जानता ही है कि कपूर एक हवन सामगरी है नेक्स्ट जब भी आप केले लेकर के आते हो आपने देखा हुआ कि वो दो दिन में ही सड़ने लगते हैं और फिर उन्हें मजबूरान फैक्ट ना पड़ता है केलों को जादा दिन तक ताजा रखने के लिए उनके उपरी हिस्से को प्लास्टिक या टेप से कवर करके रखे आप देखेंगे कि केले जादा दिन तक फ्रेश रहें कि वीडियो देखने का मज़ा ही नहीं आगा इसके लिए सिंपली आपको एक काम करना है अपने फोन को एक काच के ग्लास में रखे ऐसा करने से आपका फोन हैंट फ्री तो हो ही जाएगा साथ में साउंड भी तेज हो जाएगी यकीन नहीं आता तो करके देख लीजे नेक्स्ट आम तोर पर हम ऐसे लोगों से बात कर रहे होते हैं जो हमसे ओधे में बड़े हैं फोर अग्जामपल ऑफिस में अपने बॉस या मैनेजर से या फिर जब हम किसी से पहली बार बात कर रहे होते हैं तो हमें उनसे बात करने में थोड़ी सी हिचकी चाहट होती है और हम उनसे आई कॉंटक्ट नहीं कर पाते हैं और एक अजीब तरह की हेजिटेशन सी होती है इसी चीज़ की वज़े से वो हमें तुनंत जज़ करने लगते हैं that we are not confident enough ऐसे में आप उनके ears की तरफ देखके बात करें and trust me उन्हें यही लगेगा कि आप उनकी आँखों में देखके बात करने और फिर आपको सामने वाला seriously भी लेगा और आपकी बातों को ध्यान से भी सुझा next अगर आप चाते हैं कि आपके बच्चों को घर के सभी mobile number याद हो तो आपको बस इतना करना है कि आपको अपने laptop, ipads या जो भी ऐसी devices हैं उनका password अपना mobile number सेट कर दे आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपके बच्चों को घर के सारे phone numbers याद हो गए है इसे कहते हैं problem को opportunity में create करना next कितने लोग ही सोचते हैं कि मैं next month से saving करूँगा लेकिन जैसे ही next month आता है तो खर्चों का पहाड भी सामने खड़ा होता है आपको बस इतना करना है कि खर्चे करने से पहले saving निकाल लिए है और फिर जो बचा हुआ है उसी मेंसे ही अपने सारे खर्चे मेनेज करने है यकीन मानिये सिर्फ स्टार्टिंग के एक दो मैने ही थोड़ी सी problem होगी इसके बाद आप मुझे दिल से thank you बोलने वाले interest में तो चलिए दोस्तों यहाँ होता है आज का ग्यान समाग फिर मिलते हैं अगली वीडियो में अरे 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 तहां जा रहे हो जूम इन करो दोबारा यार चैनल कौन सब्सक्राइब करें आप वीडियो देख रहे हो चैनल सब्सक्राइब भी नहीं कर रहे हो यार इस लाल टेन के लाल बटम को दबाओ फिर देखो मन को कितनी शांती मिलती है